नमस्ते दोस्तों मैं रजनी भगत करी बात्सकिक में आप सबका फेस से एक बार स्वागत करती हूँ अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और अभी तक मेरे चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीची दिये गया के बेटन को क्लिक करते मुझे सब्सक्राइब कर लिजिए फिर बेल आइकन दबाईए मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज हम बनाने वाले हैं वेज मंचूरियन वेज मंचूरियन बहुत ही टेस्टी होती है और बनाने में बहुत सिंपल होती है चलिए देखते हैं वेज मंचूरियन कैसी बनती है और इसे बनाने के लिए हमें किनकी चीजों के जरुत होगी वेज मंचूरियन बनाने के लिए हमें जहिए बारीक कठी गाजर दो बारीक कठी गाजर लेंगे दो बारीक कठी कैचिकम बारीक कठी हरी मिर्च और बारीक कठा धनिया बारीक कठा प्याज अरा रोठ या कोंपर्शन स्टाज 3 तेंबलब्सपून मैदा 2 तेंबलस्पून फाइप पाइज या गरम मसाला चीली सॉस 1 तेंबल बॉल्पून टोमैटो केचप 1 तेंबलस्पून लाइट सॉय सॉस 1 तेंबलस्पून नबक मंचूरियन बॉल के लिए और सौस के लिए स्वादा अनुसार तलने के लिए तेल लेंगे, देड़ कप करीब, ये मैं अभी दिखाऊंगी नहीं तो फ्रेंट्स ये थे हमारे इंग्रेडियन्स, अब हम सबसे पहले मंचूरियन्स बॉल बना करके तयार करते हैं, उसके लिए हम एक बाउल लेंगे उसमें डाल देंगे गाजर, धनिया पत्ती और कैपसिकम और मिर्च भी थोड़ा काजर हम देवी के लिए बचा लेंगे कैपसिकम और धनिया पत्ती और मिर्च को भी ग्रेवी के लिए बचा लेंगे अब हम इसमें स्वादा अनुसा नमक डाल देंगे आधा छोटी चम्मत स्पाइब स्पाइस या गरम मसाला भी डाल देंगे आधा छोटी चम्मत स्वया सॉस भी डाल देंगे सारे मैदे को डाल देंगे हाफ टेबल स्पून कॉंस्टाज छोड़कर के बाकी सारे कॉंस्टाज को इसमें डाल देंगे अब इसे हम अच्छी तरह से मसल मसल करके मिला लेंगे अगर आपको जरुरत हो तभी पानी डालें वरना इसका जूस काफी है इसे गूंडले के लिए आपको जरुरत है झाल झाल ये देखिए दोस्तों आटा हमारा लग करके तयार हो चुका है हमें इसमें पानी डालने के ज़्यूरत नहीं पड़ी क्योंकि वेज़ेटेबल के जूस से ही हमारा आटा लग चुका है अब हम इसे फ्राई कर लेंगे मंचूरियन बॉल्स को फ्राई करने के लिए सबसे पहले हमें कडाही लेंगे उसे गरम कर लेंगे कडाही हमारी गरम हो चुकी है अब हम इसमें तेल डाल देंगे तेल डालने के बाद हम तेल को अच्छी तरह से गरम कर लेंगे तेल हमारा गरम हो चुका है अब बंचुरियन को हम फ्राई कर लेंगे बंचुरियन को फ्राई करने के लिए सबसे पहले हम अपने हाथ को पानी से गीला कर लेंगे और ये छोटे नीमो के साइज का लोई ले लेंगे और उसे गोल कर लेंगे अब इसे पेल में डाल देंगे ठीक इसी तरह हम सारे मंचूरियन बॉल्स को गोल करते हुए पेल में डाल देंगे और मीडियम आज़ पर इसे डीट फ्राई कर लेंगे जब तक कि इसका रंग सुनहरा लाल नहीं हो जाता है करता है करता है यह जब प्रणाओ़ थाया करता है तो बढ़ता है तो उब बचल आपकाक तो जब आपका सुनहरा तो यह अपका जब आपको भाल तो दो आपका लाग झाल झाल मंचूरियन हमारे तलकर के तयार हो चुके हैं अब सारे मंचूरियन को हम निकाल देंगे तेल से यह देखे रोज तो सारे मंचूरियन तलकर के रेडी हो चुके हैं अब हम मंचूरियन के लिए सॉस तयार कर लेते हैं सॉस के लिए हमें कडाही लेंगे उसमें तीन चमज तेल डाल देंगे और इसे हाई हीट पर गरम कर लेंगे जैसे ही तेल गरम होता है इसमें हम मेस्ट डाल देंगे और आज हाई ही रखेंगे प्यास भी डाल देंगे थोड़ा प्यास हम गानिसिंग के लिए बचा लेंगे आधा छोटी चमज अद्रक लसन का पेस्ट डाल देंगे यह मैं आपको दिखाना भूल गई थी अब इसमें कैप्सिकम और गाजर डाल देंगे और इसे 30 से किड तब भूल लेंगे अब इसमें सोया सॉस डाल देंगे चीली सॉस और टमैटो कैचप भी डाल देंगे आधा थोड़ी चमज पाइस पाइस या जरब मसाला भी डाल देंगे आप चाहें तो दोनों भी डाल सकते हैं अब हमने जो अररोन बचाया था उसका हम पतला गोल तैयार कर लेंगे उसमें थोड़ा पानी डाल लेंगे और उसका पतला गोल बना लेंगे अब जिस बर्तन में हमने सौस रखा था उसमें एक कप पानी डालेंगे और उस पानी को ग्रेवी में डाल देंगे अब हमने जो अररोन का पानी बना था उसे हम ग्रेवी में डाल देंगे अब ग्रेडी ने मंसूरियन बॉल्स पुडा देंगे और इसे 30 सेकंड तक पका लेंगे मंसूरियन हमारे पक चुका है अब हम गैस को आफ कर देंगे और मंसूरियन को सिसु सर्वी डिस में निकाल लेंगे मंसूरियन को मैंने कचोरी में निकाल लिया है अब हम इसे गानिस कर लेंगे मैं इसके उपर हलका सब प्यास डाल दूँगी और धनिया पत्ती डाल करके गानिस कर लूँगी तो लीजे दोस्तों वेज मंचूरियन बन करके तयार हो जुकी है वेज मंचूरियन बहुत ही टेस्टी बनी है आप धी ये रेसेपी घर पर जुरूर ट्राइ करिए और मुझे बताईए कि आपको वेज मंचूरियन खाने में कैसे लगी आज के लिए बस इतना ही अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, सेर करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को कॉमेंट बॉक्स पर कॉमेंट करिए इसी के साथ मैं आप से विदा लेती हूँ और आप से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो के तब तक के लिए गुडबाई, थैंक्स पर वाचिंग